ke atirikt को इंग्लिश में क्या कहते हैं ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। ke atirikt का मतलब होता है कि इसके साथ साथ या इसके अलावा। तो किसी चीज़ में अगर आप इसके अलावा कहना चाहें तो या इसके अतिरिक्त कहना चाहें तो आप Besides कह सकते हैं, B E S I D E S, besides. या अगर आप ये कहना चाहें कि इसके अतिरिक्त यानी कि इसके साथ साथ ये भी, तो In addition कह सकते हैं, In addition. जैसे कि अगर आप ये कहना चाहें कि परीक्षा के लिए अध्ययन करने के अतिरिक्त उसने एक योग कक्षा में भी भाग लिया, तो आप कह सकते हैं besides studying for the exam he also attended a yoga class. Besides studying for the exam he also attended a yoga class. या अगर आप ये कहना चाहें कि टीम ने गेम जीत लिया और इसके अतिरिक्त उन्होंने पिज़्ज़ा पार्टी के साथ जश्न मनाया, तो आप कह सकते हैं the team won the game and in addition they celebrated with the pizza party. The team won the game and in addition they celebrated with the pizza party.
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।